मूक्स पाठ्यक्रम में हम आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। इस मूक्स पाठ्यक्रम में प्राचीन न्याय के क्या आधार हैं, इस विषय पर हम अपना व्याख्यान प्रस्तुत कर रहे हैं। दर्शन में प्रायः अनेक दर्शन हैं, जिसमें दर्शन शब्द की व्युत्पत्ति हम पहले प्रस्तुत करेंगे, पुनः न्याय शब्द के क्या अर्थ हैं ये बतलाया जाएगा। दर्शन शब्द की व्युत्पत्ति होती है दृश्यते अनेन इति तद्दर्शनम। जिस विधि के द्वारा, जिस ग्रंथ के द्वारा आपको किसी वस्तु का, किसी शास्त्र का तात्विक ज्ञान हो, वह दर्शन शब्द कहलाता है। और न्याय शब्द की व्युत्पत्ति होती है प्रमाणैरर्थ परीक्षणम न्यायः। प्रमाणों के द्वारा अर्थ की जो परीक्षा होती है, अर्थ का जो अवगमन होता है, अर्थ का जो ज्ञान होता है, उसे हम न्याय शब्द से जानते हैं। दर्शन के दो प्रायः भेद होते हैं। एक भेद है आस्तिक दर्शन, दूसरा नास्तिक दर्शन। ये दो धाराओं में दर्शन बटा हुआ है। हम आस्तिक किसे कहते हैं और नास्तिक किसे कहते हैं, इसे भी जानेंगे। दर्शन हो या दर्शन शास्त्र के रचयिता हो, उन्होंने वेद को सबसे परम प्रमाण के रूप में स्थापित किया है। खास करके आस्तिक दर्शन में वेद को परम प्रामाण्य के रूप में माना गया है। हम आस्तिक किसे कहते हैं? वेद के प्रामाण्य को जो उपस्थापित करता है, वेद के प्रामाण्य को जो मानता है, उसे आस्तिक कहते हैं। वेद प्रामाण्याभ्युपगंतृत्वम आस्तिकत्वम, अर्थात वेद को जो परम प्रमाण के रूप में मानता है उसे आस्तिक कहते हैं। और जो वेद के प्रमाण को वेद के वेद के प्रमाण के तौर पर जो नहीं मानता है, वेद से विहित जो वस्तु है, वेद से विहित जो शाखाएं हैं, उनको प्रमाण के तौर पर जो नहीं मानता है उसे नास्तिक कहते हैं। वेद प्रामाण्यानभ्युपगंतृत्वम नास्तिकत्वम, ये आस्तिक और नास्तिक की परिभाषाएं हैं।
आस्तिक दर्शन छह होते हैं। सांख्य सबसे प्राचीन दर्शन है। योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत, ये छह आस्तिक दर्शन हैं, जिसमें सांख्य दर्शन महर्षि कपिल के द्वारा प्रणीत है। महर्षि पतंजलि योग दर्शन के प्रणेता हैं। अक्षपाद गौतम न्याय दर्शन के प्रणेता हैं। महर्षि कपिल वैशेषिक दर्शन के रचयिता हैं। मीमांसा दर्शन के रचयिता महर्षि मीमांसा दर्शन के रचयिता महर्षि हैं और कृष्णद्वैपायन वेदांत दर्शन के रचयिता हैं। इसी तरह नास्तिक दर्शन भी प्रायः छह भाग में विभक्त है, जिसमें तीन उसकी मुख्य शाखाएँ हैं, चार्वाक दर्शन, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन। बौद्ध दर्शन के चार भेद हैं, सौत्रांतिक, वैभाषिक, माध्यमिक और योगाचार। ये चार बौद्ध दर्शन के भेद हैं। कुल मिलाकर नास्तिक दर्शन भी छह भागों में विभक्त है। न्याय दर्शन की जो शाखाएँ हैं वो दो तरह की हैं। एक शाखा है प्राचीन न्याय की शाखा, दूसरी नव्य न्याय की शाखा है। प्राचीन न्याय में प्रमेय प्रधान ग्रंथ इसको माना जाता है और नव्य न्याय को प्रमाण प्रधान ग्रंथ माना गया है। अर्थात प्रमाण मात्र को लेकर के जो दर्शन आगे बढ़ा है उसे हम नव्य न्याय शब्द से जानते हैं, नव्य न्याय दर्शन के रूप में जानते हैं। और प्रमेय को जो मुख्य तौर पर व्यवस्थापित किया है, उसे व्याख्यायित किया है, उसे हम प्राचीन न्याय दर्शन के रूप में जानते हैं। प्राचीन न्याय में <clears throat> जो प्रमेय हैं वो सप्तविध प्रमेय माना गया है कणाद दर्शन के द्वारा, और महर्षि गौतम के द्वारा षोडश पदार्थों का विवेचन किया गया है, जो कि प्रमाण, प्रमेय, संशय, प्रयोजन, ये आगे चल करके आपको इन सब की विशेष व्याख्या प्रस्तुत की जाएगी। इसी तरह द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय, अभाव, इन सात पदार्थों की व्याख्या होगी जो प्राचीन न्याय के आधार होंगे, और नव्य न्याय में प्रमाण मात्र को आधार मान करके ये आगे बढ़ा गया है। <clears throat> न्याय दर्शन का महत्व क्या है? बिना इसके महत्व को जाने हम न्याय दर्शन के अध्ययन में प्रवृत्त नहीं होते हैं, इसलिए इसके महत्व को हम पहले जानेंगे।
न्याय दर्शन के महत्व के विषय में <clears throat> अर्थशास्त्र में कौटिल्य कहते हैं, प्रदीपः सर्वविद्यानाम उपायः सर्वकर्मणाम आश्रयः सर्वधर्माणाम शश्वदान्वीक्षिकी मताम। ये अर्थशास्त्र के विद्युत देश प्रकरण में आया हुआ है। और भी हैं, विना देव वाणीम विना शब्द शास्त्रम विना तर्कशास्त्रम सुखं किंग मुखस्य विना मातृहस्ताद विना भ्रातृसंगम विना गोरसम को रसो भोजनस्य। जैसे गोरस के बिना, दुग्ध दही के बिना हम भोजन का आनंद नहीं ले पाते हैं, इसी तरह बिना तर्कशास्त्र के मुख का सौंदर्य, जो वाणी का सौंदर्य है, न्याय शास्त्र के बिना संभव नहीं है। इसलिए न्याय दर्शन अत्यंत महत्वपूर्ण है। न्याय दर्शन में प्रमाण के विषय में प्रधानतया चर्चा है। प्रमाण, प्रमाकरणम प्रमाणम <clears throat> और प्रमा चार प्रकार की होती है, प्रत्यक्ष, अनुमिति, उपमिति और शाब्द। ये चार प्रकार की प्रमा हैं। <clears throat> प्रत्यक्ष किसे कहते हैं? इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम। इंद्रिय और अर्थ का जो सन्निकर्ष के द्वारा जो ज्ञान की उत्पत्ति होती है उसे हम प्रत्यक्ष कहते हैं। अनुमिति का जो करण है व्याप्ति ज्ञान, अनुमितिकरणम अनुमानम। हम धुआं को देख करके आग का अनुमान करते हैं, यत्र यत्र धूमः तत्र तत्र अग्नि, ये अनुमान है। और उपमान कहते हैं उपमितिकरणम उपमानम, इसका करण सादृश्य ज्ञान है। जैसे कहते हैं गो सदृशो गवयः, गाय के समान गवय होता है। और <coughs> कोई भी व्यक्ति जो गौ से परिचित है लेकिन गवय को नहीं जानता है, वह गवय को जानने के लिए वहाँ उदाहरण देते हैं, गाय के समान गवय होता है, गो सदृशो गवयः, ये उपमिति है, इसका करण सादृश्य ज्ञान है। और आप्तवाक्यम शब्दः, जो आप्तवाक्य है, आप्त कैसा होना चाहिए? जो रागादिवशादपि नान्यथावादी स आप्तः, राग द्वेष के वशीभूत होकर के भी जो अन्यथा नहीं बोलता है उसे आप्त कहते हैं। और ऐसे आप्त वाक्य को ही हम शब्द प्रमाण कहते हैं। इसका करण पद ज्ञान है। जैसे वृक्षे आम्र फलानि सन्ति, वृक्ष में आम के फल हैं, ऐसे जो यथार्थ वक्ता के द्वारा उच्चरित जो वाक्य है उसे हम आप्त वाक्य कहते हैं और वही आप्त वाक्य शब्द प्रमाण के रूप में जाना जाता है। न्याय दर्शन का प्रयोजन क्या है? बिना प्रयोजन के किसी भी वस्तु में किसी की प्रवृत्ति नहीं होती है। कहा गया है प्रयोजनमनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते। एतावता न्याय दर्शन का भी प्रयोजन समझना चाहिए। न्याय दर्शन का प्रयोजन मुख्यतः दो है, एक तो गौण प्रयोजन है, दूसरा मुख्य प्रयोजन होगा। गौण प्रयोजन में शास्त्रार्थ के द्वारा विजय की प्राप्ति और भाषा का सौष्ठव, भाषा में जो कुशलता मिलती है वह न्याय दर्शन के अध्ययन से मिलती है। हेत्वाभास प्रकरण में गंगेशोपाध्याय लिखते हैं तत्व चिंतामणि में, अथ हेत्वाभासास्तत्व निर्णय विजय प्रयोजकत्वान् निरूप्यन्ते। तो <coughs> तत्व की प्राप्ति, विजय की प्राप्ति और भाषा का सौष्ठव, ये गौण प्रयोजन है न्याय दर्शन का। और मुख्य प्रयोजन तो मोक्ष है जो समस्त दर्शन के अध्ययन से मिलता है। इसी प्रकार न्याय दर्शन के अध्ययन से भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। कणाद लिखते हैं, धर्म विशेष प्रसूता द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवायानाम पदार्थानाम साधर्म वैधर्म्याभ्याम तत्वज्ञानान् निःश्रेयसम। और गौतम अपने न्याय सूत्र में लिखते हैं, प्रमाण प्रमेय संशय प्रयोजन दृष्टांत सिद्धांतावयव तर्क निर्णयवाद जल्प वितंडा हेत्वाभास छल जाति निग्रहस्थानानाम तत्वज्ञानान् निःश्रेयसाधिगमः। एतावता मुख्य प्रयोजन न्याय दर्शन का मोक्ष है। इसी के साथ हम आपको इस कक्षा में अध्ययन के लिए विशेष आभार व्यक्त करते हैं। धन्यवाद।